एक तो पहलू यह है कि आहार और स्वास्ति का संबंद, दूसरा है आहार और मस्तिष्क का संबंद, कैसा आहार करें जिससे मस्तिष्क हमारा स्वस्थ रहे, मन स्वस्थ रहे, विचार स्वस्थ रहे और भावना स्वस्थ रहे, एक बड़ा अंतर आता है यहां कहा गया कि न्यायो पार्जीतम बित्थम, कौन सा भोजन करना चाहिए? कि जो न्यायो पारजीत धन से मिले हुगे भोजन करना चाहिए? आज तो सारा गड़बर मामला है, धन्यायो पारजीत कहां है? आज तो वेव्यक्ति ज़्यादा कमा सकता है कि जो छल प्रवंच ज़्यादा करता है ज़्यादा कमा सकता है पिर न्यायोव पार्जित की तो बात पुरानी बात हो गई किसी समय माहा मात्य चानके ने लिखा था कि न्यायोव पार्जित धन तो अर्थ होता है और गलत तरीकों से कमाया हुआ धन अर्था भाष होता है आज का लेखा जोखा किया जाए तो अर्था भाष सायद नब्वे प्रतिसत मिलेगा और अर्थ मुस्किल से दस प्रतिसत मिले तो फिर हम जायोपाजित की बात तो कैसे करें बड़ा कशिन काम हो गया असर तो बहुत आता है किस भावना के साथ धन कमाया गया अगर धन कमाते समय भी नकारात्मक भाव है और नकारात्मक भाव से जो धन आया अवस्य वै कोईन कोई विक्रिती पेदा करेगा आज जो कलह बढ़ा है, कदाग्रह बढ़ा है, धन को लेकर जो समश्याएं बढ़ी है, कोईन कोई कारण तो है, परिवारों को देखते हैं, मैंने भी देखा, पचाश वर्ष पहले जो परिवार हिंदुस्तान की प्रसम पंक्ति में आते थे, आज साइद कहां चले गए, नहीं कहना अच्छा है, कोईन कोई कारण तो बनता है, कभी भाईयों में कले हो जाता है, कभी भागीदारों में कले हो जाता है, कभी किसी में कले होता है, और सारा कारों बाहर चोपट या नीचे की दिसा में चला जाता है, हम अभी तक भी इन सचाई को नहीं समझ पा रहे हैं, कि जो करुणा के साथ धन कमाया जाता है वे धन साइद अधिक फलवान होता है अधिक लाब देता है और जिस धन के अरजल में कुरूर मनो वृत्ती का व्यवहार होता है दूसरों के प्रती ग्राहक के प्रती या और किसी के प्रती कुरूरता होती है जिसे आज की भासा में कहते हैं सोशन होता है तो वैधन प्रचूर मात्रा में आने पर भी फालित नहीं होता फल नहीं देता और और विक्रिती पेदा करता है